देखो, अभी कुछ दिन पहले न्यूज़ आई थी Darkathon 2022 के बारे में, ठीक है? तो ये Darkathon 2022 क्या है? इसको NCB ने लॉन्च किया था, नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने लॉन्च किया था डार्काथॉन, ठीक है? और 2022 में लॉन्च किया है, इसीलिए इसका नाम है Darkathon 2022। ये साइबर एक्सपर्ट्स के लिए लॉन्च किया गया था ताकि उन्हें इफेक्टिव सॉल्यूशन मिले जो भी मार्केट में प्रॉब्लम आ रही है Dark web को लेकर। Dark web क्या होता है? इंटरनेट का एक ऐसा हिस्सा जहाँ तक नॉर्मल इंसान नहीं पहुँच सकता, ठीक है? नॉर्मल इंसान पहुँच भी नहीं सकता और वहाँ पर गलत तरीके से काम होते हैं, जैसे कि ह्यूमन ट्रैफिकिंग का जो भी लेन देन है, उसके बाद जो भी बातचीत है वो Dark web के थ्रू किया जा सकता है। टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन जो होते हैं या टेररिस्ट लोग जो होते हैं वो लोग भी अगर कांटेक्ट कर रहे हैं, कोई प्लान बना रहे हैं, तो वो Dark web का सहारा ले सकते हैं। उसके बाद वेपन वगैरह खरीदे बेचे जा सकते हैं Dark web के थ्रू। Dark web एक ऐसा पोर्शन होता है जहाँ तक हम लोग नहीं पहुँच सकते, जहाँ पर क्रिमिनल एक्टिविटीज़ बहुत ज़्यादा होती है। तो इसी Dark web में ड्रग्स का जो बिज़नेस अभी चल रहा है, रैकेट इतने सारे खुल रहे हैं, ठीक है, ड्रग रैकेट का इतना ज़्यादा पर्दाफाश अभी हो रहा है, NCB जगह जगह रेड मार रही है। तो NCB ही ये कह रही है कि हम एक Darkathon 2020 लॉन्च कर रहे हैं, जिसके द्वारा जो कॉम्पिटिटर्स हैं, जो लोग हैं, उनको सॉल्यूशन प्रोवाइड करना पड़ेगा कि कैसे Dark web में जाकर हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं ऐसे लोगों को जो कि drug trafficking में इन्वॉल्व हैं, जो कि इंडिया में ड्रग्स को ख़रीद और बेच रहे हैं और इतनी ज़्यादा लोगों को नशे की लत लग रही है, ठीक है। देखो, ज़्यादातर जो ड्रग की ट्रैफिकिंग हो रही है वो आप सोच रहे होगे इतने इतने केजी के ड्रग बरामद हो रहे हैं, लोगों को पता नहीं चल रहा, सरकार को पता नहीं चल रहा, ऐसी बात नहीं है, पता सबको चलता है, लेकिन हमको टेक्नोलॉजिकली बहुत ज़्यादा आगे होना पड़ेगा क्योंकि Dark web कोई नॉर्मल वेब नहीं है कि आप इंटरनेट में सर्च मारो और आप घुस जाओ उसमें, ठीक है ना, आपको सब कुछ पता चल जाए, ऐसा नहीं है। वो एक ऐसा पोर्शन है जहाँ पर हमारी पहुँच नहीं है। हमारे जो इंटेलिजेंस ब्यूरो है उनके कुछ एक्सपर्ट्स हैं जो लोग इस चीज़ को लेकर काम करते हैं और पूरी कोशिश में लगे हुए हैं कि किसी भी तरीके से इंडिया में ड्रग्स की सेलिंग या बाइंग ना हो सके, ठीक है, खरीद फरोख्त ना हो सके। लेकिन देखो, नंबर ऑफ ड्रग्स सीजर्स जो हुए हैं, पार्सल से जो ड्रग्स मिले हैं, सीज किए गए हैं या फिर कुरियर से आए हैं, ठीक है, वो इंक्रीज़ हो गया है ढाई सौ परसेंट इंडिया में, समझ रहे हो, ढाई सौ परसेंट बढ़ा है। और इनमें से जो ज़्यादातर पार्सल से ड्रग्स सीज किए गए हैं या कुरियर कंसाइनमेंट से जो ड्रग्स सीज किए गए हैं, उनमें से जब छानबीन हुई तो ये पता चला कि ज़्यादातर drug trafficking से लिंक है डार्क नेट मार्केट से। मतलब Dark web और डार्क नेट सेम है, ठीक है, इसमें कंफ्यूज मत होना, ये सेम चीज़ है बट नाम अलग है। तो डार्क नेट का जो मार्केट चल रहा है, Dark web के अंदर जो ये खरीद फरोख्त चल रही है, खरीदी बिक्री चल रही है, ड्रग्स की ट्रैफिकिंग चल रही है, उसी से लिंक्ड है। मतलब आप अगर ये सोच रहे हो कि एक बंदा आया आपको ड्रग्स दे के चला गया, तो ये इतना आसान नहीं है। इसकी जो बड़ी बड़ी खेप जो है उसका जो बिजनेस होता है वो बहुत अंदर से होता है, ठीक है। ये हमको पता नहीं चलेगा, आम इंसान को इसकी भनक भी नहीं लगेगी कि ये किस तरीके से हो रहा है। ये एक बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड प्लानिंग होती है इनकी, ताकि बिल्कुल ही पकड़े ना जाए। लेकिन अभी NCB बहुत अच्छा काम कर रही है, बहुत सारे लोग इसमें पकड़े गए हैं, ठीक है। अब देखो ये जो Darkathon 2022 है इसका इनॉग्रेशन किया था NCB के director general S N Pradhan ji ने, ठीक है, जो कि अप्रैल 22 तक चलेगा। तीन फेसेस में ये इवेंट किया जा रहा है, ठीक है। और इसमें प्राइज़ मनी भी बहुत अच्छी खासी रखी गई है। फर्स्ट विनर जो होगा इसमें उनको मिलेगी प्राइज़ मनी ढाई लाख रुपए, ठीक है, ढाई लाख रुपए। रनर अप जो होगा, मतलब जो सेकंड विनर होगा उसको मिलेगा दो लाख रुपए। थर्ड विनर जो होगा उसको मिलेगा डेढ़ लाख रुपए। मतलब बहुत ही बढ़िया एक प्राइज़ मनी रखी गई है। इसमें कंसोलेशन प्राइस भी रखा गया है, ठीक है। फोर्थ और फिफ्थ प्लेस पे जो आएगा, मतलब चौथा और पांचवा रैंक जिसका होगा उसको पच्चीस हज़ार रुपये मिलेंगे, पच्चीस पच्चीस हज़ार रुपये मिलेंगे। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो इसका है ये अभी चल रहा है, थर्टी फर्स्ट मार्च तक होगा। ये NCB की जो वेबसाइट है वहाँ पर आप कर सकते हो, H T T P S N C B dot cyber challenge dot in, ठीक है, ये है website. During this inaugural address Mister Pradhan said there was a rise in drug trafficking through the maritime routes and dark net. इन्होंने क्या बोला है, जब ये इनॉग्रेशन कर रहे थे मिस्टर प्रधान, इन्होंने ये बोला था कि मैरीटाइम रूट से, मतलब समंदर की तरफ से और डार्क नेट से सबसे ज़्यादा drug trafficking हो रही है, ठीक है। तो इसमें डार्क नेट भी आ गया और मैरीटाइम रूट भी आ गया, ठीक है। इन दो रास्तों से सबसे ज़्यादा drug trafficking हो रही है। UNODC की जो वर्ल्ड ड्रग रिपोर्ट है 2021 की, इसमें क्या आया है, इन्होंने ये बताया 94% ऑफ द सेल जो हो रहा है डार्क नेट मार्केट से हो रहा है, वो रिलेटेड है ड्रग्स से। मतलब जो भी सेल हो रहा है डार्क नेट मार्केट में, इंटरनेट का जो डार्क नेट वाला पोर्शन है उस मार्केट में, उनमें से 94% चीज़ें रिलेटेड है ड्रग्स से, ठीक है। और इन्होंने ये भी बताया कि बहुत अच्छी तरीके से हम काम कर रहे हैं, इसी कारण से हमें बहुत ज़्यादा ड्रग्स मिल रहे हैं, हम बहुत ज़्यादा ड्रग्स सीज़ कर रहे हैं रिसेंट ईयर्स में। आपको पता होगा अभी दो साल से तो बहुत ही बहुत ही ज़्यादा हो रहा है, है ना, ये NCB की जो रेड है ये बहुत ज़्यादा पड़ रही है और बहुत सारे ड्रग रैकेट्स बाहर आए हैं, ठीक है। बोला गया है पिछले पाँच सालों में इंडिया ने बहुत ज़्यादा सीज़र किया है ड्रग्स का, जैसे कि हेरोइन का 2146 केजी 2017 में हुआ था सीज़ हेरोइन का, 7282 केजी हुआ है 2021 में। मतलब आप सोचो कितना ज़्यादा इंक्रीज़ हुआ है सीज़, ठीक है।
300 परसेंट इंक्रीज देखने को मिला है। उसके बाद 2017 से अभी तक का अगर देखा जाए तो ओपीएम के सीजर में भी बहुत ज़्यादा उछाल आया है। 170 परसेंट इंक्रीज़ हुआ है ओपीएम के सीजर में। उसके बाद कैनबीस का जो सीजर है उसमें भी इंक्रीज़ आया है 190 परसेंट करीब करीब। ठीक है, मतलब पहले जो सीज़ किए जाते थे ड्रग्स उसके कंपैरिजन में अभी बहुत अच्छी तरीके से काम किया जा रहा है NCB के द्वारा, जो कि इंडिया के लिए एक बहुत ही अच्छा मूव है कि इस चीज़ पे ध्यान दिया जा रहा है, क्योंकि अभी जो हमारी, हमारा जो यूथ है वो नहीं तो पूरा बर्बाद हो जाएगा, समझ रहे हो। ड्रग्स की लत लगना एक बहुत ही बेकार चीज़ है, पूरी ज़िंदगी बर्बाद कर देती है ना। शौक शौक में हमारे जो यूथ है वो इस चीज़ की तरफ अट्रैक्ट हो रहा है, बट शौक कब आपको बर्बाद कर दे ये आपको पता भी नहीं चलेगा। ठीक है, इसीलिए कुछ भी करो बट ड्रग्स मत लो। ये जो हाई प्रोफाइल दिखाने की कोशिश करते हैं, हाई प्रोफाइल सोसाइटी में हम रहते हैं, हाई सोसाइटी में हम रहते हैं, हम बहुत अमीर हैं, हम बहुत अमीर हैं। देखो ये सब ड्रग्स से प्रूफ नहीं होता कि आपके पास कितना पैसा है, आप कितने अमीर हो। ठीक है, ड्रग्स बहुत ही एक घटिया चीज़ है, बहुत ही बेकार चीज़ है, बिल्कुल भी इसको ट्राई भी ना करें मेरे हिसाब से तो। ठीक है, और वैसे भी अभी बहुत ज़्यादा रेट पड़ रही है, करोगे तो खुद फंसोगे। और Darkathon समझ में आ गया होगा, ये कंपटीशन है जो NCB ऑर्गेनाइज कर रही है। अभी भी अगर आपके पास इस तरह का कोई सॉल्यूशन है, टेक्नोलॉजिकल सॉल्यूशन, कि आप डार्क नेट के मार्केट में जो ड्रग की ट्रैफिकिंग हो रही है, जो सेल हो रहा है, परचेज हो रहा है, उसको आप रोक सकते हो, उसको आप ट्रैक कर सकते हो, तो आप इसमें हिस्सा ले सकते हो। प्राइस मनी बहुत बढ़िया है, इंडिया के लिए आप बहुत अच्छा एक काम कर सकते हो। ठीक है, और रही बात Darkathon की, डार्क नेट की, तो देखो इंटरनेट में तीन लेयर होते हैं। पहला लेयर जो होता है वो पब्लिक होता है, जैसे कि जिसमें फेसबुक, ट्विटर, ये सब हम लोग जो चलाते हैं, ये सिर्फ इंटरनेट का चार परसेंट का हिस्सा होता है जो हम जहाँ तक एक्सेस कर सकते हैं। ठीक है, सिर्फ चार परसेंट इंटरनेट को हम एक्सेस कर सकते हैं। बाकी का जो 96 परसेंट है वो आता है, देखो सेकेंड लेयर में आता है डीप वेब। ये एक नेटवर्क है जहाँ पर डेटा स्टोर किया जाता है। ठीक है, इसको एक्सेस नहीं किया जा सकता, हम गूगल में सर्च करेंगे तो हम इस डेटा को एक्सेस नहीं कर पाएंगे। ये एक स्पेसिफिक ग्रुप ऑफ पीपल के लिए ही रखा जाता है, वही लोग एक्सेस कर सकते हैं। आम आदमी अगर उसमें सर्च कर दे तो वो डीप वेब के डेटा तक नहीं पहुंच सकता। ठीक है, ये सेंसिटिव डेटा होते हैं, प्राइवेट डेटा होते हैं, जैसे कि government private data, bank data, मतलब इसमें ऐसे डेटाज रहते हैं जो कि हम एक्सेस नहीं करते कर सकते, आम आदमी एक्सेस नहीं कर सकता। आप सर्च भी करोगे तो आपको नहीं मिलेगा। लेकिन ये डार्क नेट में नहीं आता है, यहाँ पर कोई भी इलीगल काम नहीं होता है, यहाँ पर गवर्नमेंट का प्राइवेट डेटा होता है, बैंक्स का डेटा होता है, क्लाउड का भी डेटा यहाँ पर होता है, लेकिन यहाँ तक हम नहीं पहुँच सकते। ठीक है, ये हो गया सेकेंड लेयर। अब थर्ड लेयर होता है डार्क नेट, जिसको डीप वेब भी कहते हैं। ठीक है, ये ऐसा नेटवर्क है जो इंटरनेट में इनक्रिप्टेड वे में बनाया गया है, जहाँ तक कुछ ही लोग पहुँच सकते हैं। टॉर जैसा जो स्पेसिफिक सॉफ्टवेयर होता है उसको यूज़ करके।
और Dark web में जो भी चीज़ें होती है, जो भी डेटा होता है या जो भी काम Dark web के द्वारा किया जाता है वो हम लोग नहीं पा सकते, मतलब वहाँ तक हम एक्सेस नहीं कर सकते, पहुँच ही नहीं सकते, ठीक है। वो कुछ ऐसे लोग करते हैं जो बहुत ज़्यादा एनोनिमिटी बरकरार रखना चाहते हैं किसी भी काम को लेके, इसीलिए उनको वहाँ तक जा कर के अपना जो काम है वो करना पड़ता है। मतलब हम, अगर आप सोच रहे हो हम जो आम आदमी है वो सिर्फ पूरे हंड्रेड परसेंट इंटरनेट का चार परसेंट ही चलाती है, समझ रहे हो। हम लोग ना सेकेंड लेयर में घुस सकते हैं ना थर्ड लेयर में। तो ये डार्क नेट होता है जहाँ पर बहुत ही गलत तरीके का का, गलत तरीके के काम ज़्यादा होते हैं यहाँ पर, ठीक है। ये नहीं बोलूँगी कि हर काम गलत होता है, ये तो मैं नहीं बोलूँगी, बट हाँ डार्क नेट में ज़्यादातर गलत तरीके के काम ही होते हैं। तो ये था Darkathon 2022 के बारे में। I hope आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा। कोई भी डाउट या कन्फ्यूजन हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा current affair अपडेट्स के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू.